देखी क्या हुआ जब नोकिय 310 को हाइडरोलिक प्रेस के नीचे रखा गया तो सबसे पहले स्लेंडर को स्रेडर मसीन में डाला गया तो स्रेडर मसीन ने इसका कचुमर बना दिया फिर उसके बाद cycle को स्रेडर मसीन में डाला गया तो स्रेडर मसीन ने उसके भी टुकड़े टोड़े कर दिये जब iPhone को hydraulic machine के नीचे रखा गया तो iPhone तो एक तन के बजन पढ़ते ही तूट गया और जब Nokia 3310 को hydraulic press के नीचे रखा गया तो ये भी दो टन के बजन पढ़ते ही चूर चूर हो गया